रूस और यूक्रेन के बीच जंग की शुरुआत 24 फरवरी को ही हो गई थी, जिसमें रूस ने यूक्रेन के कई शहरों पर जमकर तबाही मचाई और इसी तबाही के बीच यूक्रेन में मेडिकल की पढ़ाई करने वाले भारतीय छात्र भी फंस गए थे, जिन्हें निकालने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन गंगा चलाया। ऐसे ही कुछ छात्रों से बात की हमारी संवाददाता शिवांगी ठाकुर ने।
रूस यूक्रेन के बीच जारी युद्ध का आज 22वां दिन है। अब तक रूस की सेना यूक्रेन के ज्यादातर इलाके में अपने नियंत्रण को मजबूत कर चुकी है और यूक्रेन की राजधानी कीव पर कब्जे के लिए हमले और तेजी से कर रही है। और इसी जंग के बीच हमारी संवाददाता शिवांगी ठाकुर पहुंची हैं पोलैंड। आज वो आपको वहां का आंखों देखा हाल बताएंगी, साथ ही दिखाएंगी कि कैसे WAR ZONE में फंसे भारतीय छात्र वहां से निकलकर पोलैंड पहुंचे और फिर गुरुद्वारे में शरण ली है।
यूक्रेन रूस के बीच जंग लगातार जारी है। ऑपरेशन गंगा के तहत तमाम भारतीय स्टूडेंट्स अपने देश वापस लौट गए हैं, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो इस वक्त पोलैंड में मौजूद हैं। आपको बता दें कि यहाँ जो भारतीय रहते हैं उन्होंने गुरुद्वारे में इन्हें जगह दी है और ज़रा इन स्टूडेंट से बात करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि ये इस वक्त गुरुद्वारे में क्यों रह रहे हैं, वापस अभी तक आप लोग भारत क्यों नहीं गए। क्या नाम है आपका?
स्वीटी।
तो आप अब तक इंतज़ार कर रही हैं, आप भारत क्यों नहीं लौटी हैं अब तक?
वैसे मेरा सोचना ये है कि अभी हमें पोलैंड में एंट्री मिली है ईज़िली, तो मैं इस चांस को गंवाना भी नहीं चाहती थी क्योंकि इंडिया से आना बहुत मुश्किल है। तो मैं बस यही ट्राई कर रही हूँ कंटिन्यू करने।
क्या ये वजह है आप लोग इस उम्मीद में हैं कि ये जंग थम जाएगी और आप लोग वापस फिर से पढ़ने जाएंगे?
होपफुली कि जल्दी से जल्दी ये जंग ख़त्म हो, हम वापस जा सकें। हम यहाँ पे इसीलिए हैं क्योंकि हमें कैरी फॉरवर्ड करना है अपना स्टडीज़। अगर ये लोग हमें देते हैं, थोड़ा वेट कर रहे हैं, अगर देंगे तो एडमिशन हम ले लेंगे, नहीं तो फिर लास्ट ऑप्शन इंडिया।
आप क्या पढ़ाई करते हैं और कितने साल से वहाँ थे?
मैं 5 मंथ्स से वहाँ था, लैंग्वेज कोर्स कर रहा था, बट उसके बाद मैंने अपना कंटिन्यू करना था masters in journalism and mass media में।
आप बताइए, आप लोग कहाँ से हैं, भारत के किस क्षेत्र से हैं और क्या पढ़ाई कर रहे थे?
चंडीगढ़ मैं लैंग्वेज कोर्स पे आया था अभी अभी 1 मंथ ही हुआ था।
तो आप लोगों ने वापस जाने की कोशिश की इंडिया?
अभी तो नहीं, पर क्योंकि ये था कि अगर हम अपनी स्टडी कंटिन्यू कर पाएंगे तो उसकी होप पे थे, तो फिर अब ट्राई कर रहे हैं, अगर हम यहाँ पे कर पाए तो ठीक है, तो
घर वाले क्या कह रहे हैं?
वो तो यही कह रहे हैं, जैसे अगर यहाँ ठीक लग रहा है तो फिर यहाँ कर लो, वरना आ जाओ।
लेकिन इस जंग के बीच आप लोगों को डर नहीं लग रहा, आप लोगों को ये नहीं लग रहा कि सुरक्षित घर लौट जाएं और फिर देखिए यहाँ पढ़ाई बहुत नुकसान हो चुका है, इसलिए उम्मीद में अभी भी आप लोग यहाँ रुके हुए हैं?
जी, डर तो तब लग रहा था जब हम यूक्रेन में थे, पर जब से वहाँ से निकले हैं तो डर अब कम है।
तो कुल मिलाकर आप सब यहाँ इंतज़ार कर रहे हैं। देखिए तमाम बच्चे यहाँ पर हैं और यही सोच रहे हैं कि जो जंग इस वक्त चल रही है वो थम जाए ताकि एक बार फिर से इनका जीवन पटरी पर लौटे। ये भारत अभी नहीं लौट रहे हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि कब इनकी वापसी यूक्रेन में हो।
मदद करने वाले को हमेशा ईश्वर का दूसरा रूप कहा जाता है और इसे सच साबित करके दिखाया गुरुद्वारे के इन सेवादारों ने।
देखिए, जब स्टार्टिंग से लेके अब तक अगर हम गिने तो अराउंड 400 से ऊपर लोग जो उनसे हैं वो मतलब कि गुजर चुके हैं यहाँ से। हम लोग यहाँ पे अकोमोडेट किए गुरुद्वारे के अंदर कोई 150 लोगों का रहने का इंतज़ाम, लेकिन लंगर के लिए throughout the day is more. और हम लोगों ने बाद में कोऑपरेट किया है हिंदू मंदिर के साथ भी, because हमारे पास इतनी जगह नहीं थी तो कुछ को वहाँ पे ही भेजा। So we can say around 400 and above we have catered, we have taken care of. और सब मिक्स था, Indians, Nigerians, Nepalese, Pakistanis, Ukrainians, we never said no to anybody.
हालांकि इस युद्ध में जहां एक और यूक्रेन की राजधानी पर कब्जे के लिए रूस लगातार ताबड़तोड़ हमले कर रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ यूक्रेन भी रूस के आगे झुकने को तैयार नहीं है। दोनों देश एक दूसरे पर लगातार हमले कर रहे हैं और इस हमले की वजह से लोगों का पलायन जारी है। यूएन के आंकड़ों की माने तो रूस के हमले की वजह से अब तक 30 लाख से ज्यादा लोग यूक्रेन से पलायन कर चुके हैं, जिसमें करीबन 1,60,000 विदेशी नागरिक थे। Bureau report, Zee Media.
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.